Hello foodies, welcome to Rasoi ka Swaad. कैसे हैं आप सब? होप करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। अपना और अपनों का ख्याल रखिए। आज हम आपके लिए लेकर के आए हैं एक बहुत ही टेस्टी पराठे की रेसिपी। ये है garlic masala paratha और आप देख सकते हैं कि इसमें कितनी लेयर्स हैं। इसको हमने बनाया है लच्छे पराठे की तरह से और मसाला आप देख सकते हैं कि कितना अच्छा ये paratha हमारा लग रहा है। बिना किसी अचार, चटनी या दही के भी आप ये paratha खा सकते हैं। चलिए बनाना शुरू करते हैं। हमने ये लिया है रूम टेम्परेचर पे मक्खन। ये बटर करीब दो बड़े चम्मच है और इसमें हमने डाल दिया है कम से कम 10 से 15 हमने लिया था लहसुन की कलियाँ, वो हमने इसमें क्रश करके डाल दी है। एक बड़ा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च का लिया था, एक छोटा चम्मच लिया था सांभर मसाला, नमक स्वाद के हिसाब से और कुटी हुई लाल मिर्च। ये सारी चीज़ें डाल करके हम चला लेंगे और हमारा मसाला जो हमें बीच में फिल करना है वो तैयार हो जाएगा। याद रखिएगा फ्रेंड्स, जो आप बटर ले रहे हो वो रूम टेम्परेचर पे ही हो। मेल्ट करके अगर आपने बटर लिया तो आपके मसाले अच्छी तरह से उसमें मिलेंगे नहीं और जब आप अपने उसको पराठे पे इसको फैलाएंगे तो फिर आपको उसको फोल्ड करने में बहुत दिक्कत होगी। तो मेल्ट नहीं करिएगा। जब भी आपको paratha तैयार करना हो तो करीब थोड़ी देर पहले आप अपना मक्खन फ्रिज से निकाल करके बाहर रख दीजिएगा, जिससे कि वो रूम टेम्परेचर पे हो जाए। सारी चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स करिएगा। लहसुन की क्वांटिटी और मसालों की क्वांटिटी आप अपने टेस्ट के हिसाब से भी रख सकते हैं। अगर आप सॉल्टेड बटर ले रहे हैं तो नमक का ध्यान रखिएगा। ये हमारा मसाला तैयार हो गया है। चलिए अब paratha बनाना शुरू करते हैं। पराठे के लिए जो आटा हमने लिया है वो गेहूं का आटा है। आप चाहें तो इसको मैदे में भी बना सकते हैं, लेकिन मैंने इसमें गेहूं का आटा यूज़ किया है। नॉर्मल आटा हमने इसका गूँथ करके रखा हुआ था, जैसे कि हम अपने पराठे के लिए गूँथते हैं वैसे ही आटा हमने इसका लिया है। और फिर इसके बाद आप अपने वर्किंग स्टेशन पे एक मीडियम साइज़ की लोई लेंगे और उसको पतला और बड़े साइज़ का बनाएंगे। छोटी, छोटी रोटी टाइप की हमको नहीं बनाना है, थोड़े बड़े साइज़ का paratha इसका रहेगा। जो रोटी का साइज़ होगा वो बड़ा होगा। आप देख सकते हैं कि हमारी रोटी कितनी पतली बिली है और बड़े साइज़ की है। ये हमारा एक तरफ का बिल चुका है। अब हम इस पे जो हमने पेस्ट तैयार किया था उसको हम स्प्रेड करेंगे। आप हाथ से, ब्रश से, स्पून से, किसी से भी स्प्रेड कर सकते हैं। बस वो अच्छी तरीके से पूरी रोटी के ऊपर लगा होना चाहिए। थोड़ी सी धनिया की पत्ती इस पर स्प्रेड कर दीजिए और जैसे वीडियो में दिखाया जा रहा है, जैसे हम बचपन में फ़ैन बनाते थे, पेपर का फ़ैन बनाते थे, बिल्कुल उसी तरह से हमें अपना ये paratha फोल्ड करना है।
ऐसे फोल्ड करने के बाद फिर हम एक फिंगर बीच में लगाएंगे और ऐसे रोल करके जो एंड है उसको इस उंगली के अंदर जहाँ जगह थी वहाँ हम टक कर देंगे। थोड़ा सूखा आटा डालेंगे और फिर हम इसको बेलेंगे। थोड़ा सा थिक रहने दीजिएगा paratha, बहुत ही पतला मत बेलिएगा, नहीं तो जो लेयर्स हैं वो आपस में चिपक जाएंगी और बहुत अच्छा खिल के और खुल के paratha नहीं आएगा। और बहुत हल्का हाथ इस पर चलाना है। paratha बिल चुका है, तवा गर्म हो चुका है। आप चाहें तो इसको रिफाइंड में भी सेक सकते हैं। मैंने इसको सेकने के लिए देसी घी का यूज़ किया है। पराठे देसी घी में सेकने के बाद वो और अच्छे फ्लेवर के हो जाते हैं, तो आप रिफाइंड या देसी घी किसी में भी सेक सकते हैं। मीडियम आंच रख करके हमको इसको दोनों तरफ से अच्छी तरह से गोल्डन ब्राउन होने तक इसको सेक लेना है। बहुत इजी सा paratha है फ्रेंड्स, लेकिन इतने फ्लेवर्स होते हैं इसमें, जो इसमें बटर और गार्लिक का फ्लेवर है, उसके साथ साथ जो हमने इसमें मसाला डाला है, मसाले में भी हमने बहुत कुछ नहीं डाला है, सिर्फ इसमें सांभर मसाले का जो टेस्ट है वो इसको बहुत ही अलग सा टेस्ट दे देता है। और देख सकते हैं आप कि हमारा paratha कितना अच्छी तरह से सिक चुका है दोनों तरफ से। बस इसको गरम-गरम ऐसे ही सर्व करिए। आप चाहें तो इसको चटनी, अचार या दही किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं और खाली भी ये खाने में बहुत अच्छा लगता है। तो फ्रेंड्स देखिए हमारा paratha बन करके तैयार हो गया है। अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। recipe पसंद आए तो लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर करिएगा। होप करती हूँ कि आप ये recipe ज़रूर ट्राई करेंगे। फिर मिलती हूँ एक नई recipe के साथ, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you.